एक छोटी स्माइल और स्ट्रॉन्ग will power के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs के सीरीज में अप्रैल महीने के पार्ट फोर में 23 से 30-अप्रैल 2023 तक के Current Affairs के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, रियल टाइम में डिटेल्स Current Affairs की जानकारी के लिए आप मेरे साथ टेलीग्राम पर at the rate aryashaala में जुड़े रह सकते हैं। और दोस्तों, आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन की प्राप्ति होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च किया गया किस सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट जो असफल रहा? तो हाल ही में स्पेस एक्स के द्वारा स्टारशिप नामक एक रॉकेट लॉन्च किया गया था जो असफल रहा है। हाल ही में टेल ई ओ एस टू ये जो है एक सिंगापुर का रॉकेट है जो इसरो के द्वारा लॉन्च करने की घोषणा की गई थी। फेंगयुन थ्री ये चीन के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया था और केन्या का पहला ई ओ एस सैटेलाइट ताइफा वन है। नेक्स्ट, ओलिवियर डाउडेन को हाल ही में किस देश का उप प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में ब्रिटेन के उप प्रधानमंत्री बने हैं ओलिवियर डाउडेन। <clears throat> क्यूबा के हाल ही में नए राष्ट्रपति बने हैं मिगेल डियास कार्नेल। यूएई के हाल ही में उपराष्ट्रपति बने हैं शेख मंसूर बिन जायद और स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री हाल ही में बने हैं हमजा यूसुफ। तो इन सब का नाम याद रखना है। नेक्स्ट, किसानों को प्रशिक्षण तथा सुविधा के लिए किस राज्य में किसान संपर्क अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये शुरुआत की गई है जम्मू और कश्मीर में। नेक्स्ट, सी एल एस ए ने हाल में किस कंपनी की मार्केट कैप को 5 लाख करोड़ रुपए होने की घोषणा की, जिसके बाद इस प्रकार की यह ग्यारहवीं कंपनी बन गई है? तो ये बन गई है आईटीसी। आईटीसी जो है वो 5 लाख करोड़ रुपए के मार्केट कैप वाली कंपनी बन गई है। ये घोषणा जो की जाती है ये सी एल एस ए के द्वारा की जाती है। हाल ही में solar energy corporation of India यह जो है वो मिनी रत्न कैटेगरी वन के का दर्जा हाल ही में प्राप्त किया है। और गरुड़ एरोस्पेस ये जो है वो एग्री ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली कंपनी बनी है। नेक्स्ट, किस देश में आयोजित होने वाली बहुराष्ट्रीय वायु अभ्यास इन आइकोस यानी कि I N I O C H O S twenty three में भारत भाग लेगा? तो इसका आयोजन जो किया जा रहा है ये ग्रीस में किया जा रहा है। हाल ही में यूएई में फ्लैग डेजर्ट एक का आयोजन किया गया था और उसमें भारत भाग लिया था। ब्रिटेन के साथ हाल ही में कोबरा बैरियर का आयोजन किया गया था और क्रिजेंस 23 इसका आयोजन जो किया जाता है वो फ्रांस के द्वारा किया जाता है।
नेक्स्ट, हाल में किस राज्य के साथ असम ने सीमा समझौता किया है? तो ये किया गया है अरुणाचल प्रदेश के साथ। और एक बात और ध्यान रखना है कि अरुणाचल प्रदेश से ही वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की शुरुआत गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट, भारत ने कहा जी ट्वेंटी पार्क विकसित करने का प्रस्ताव रखा है, तो यह प्रस्ताव रखा गया है नई दिल्ली में विकसित करने के लिए। नेक्स्ट, पुस्तक Sachin at the rate fifty celebrating a maestro किन की रचना है? तो ये रचना है बोरिया मजुमदार की। जयदीप मुखर्जिया, इनके हाल की एक रचना है क्रॉस कोर्ट। वी पिटाभी पट्टाभिराम, इनकी हाल की रचना है द ग्रेट बैंक रॉबरी. और नंदिनी दास की हाल की पुस्तक है कोटिंग इंडिया। नेक्स्ट, राष्ट्रीय तकनीक अनुसंधान संगठन का अध्यक्ष हाल ही में किनको नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है अरुण सिन्हा को। रणधीर ठाकुर के बारे में याद रखना है, इन्हें हाल ही में टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के एमडी एंड सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। और ए माधवन, इन्हें हाल ही में भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, आईआईटी का चौ-, चौबीसवां ब्रांच आईआईटी मद्रास के सहयोग से किस देश के जांजीबार में खोला जाएगा, जो आईआईटी का पहला विदेशी ब्रांच होगा? तो ये खोलने की घोषणा की गई है तंजानिया में। और इसी प्रकार का रिक्वेस्ट नेपाल और श्रीलंका के द्वारा भी की गई है अपने देश में आईआईटी की शाखा खोलने की। नेक्स्ट, सेना को चीनी भाषा सिखाने के लिए भारतीय सेना ने किस विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया गया है तेजपुर विश्वविद्यालय के साथ। नेक्स्ट, हाल के एक सर्वे के अनुसार किस राज्य में तालाबों और जलाशयों की संख्या सबसे अधिक है? तो यह पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक है और सिक्किम में सबसे कम है। नेक्स्ट, किस देश की सिविल एविएशन विश्व के विभिन्न भागों में भूख की समस्या से निपटने के लिए वन बिलियन मील एंडोमेंट अभियान की शुरुआत की है? तो ये की गई है संयुक्त अरब अमीरात की सिविल एविएशन के द्वारा। नेक्स्ट, तुर्की के अटलांटा में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप 2023 में धीरज बम्बादेवरा ने कौन सा पदक जीता? तो ये जीता गया है ब्रॉन्ज मेडल। नेक्स्ट, किस राज्य के एटापल्ली में टोडसा आश्रम स्कूल में भोजन की गुणवत्ता का पता लगाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो ये किया गया महाराष्ट्र में। तो ध्यान रखना है कि टोडसा में, टोडसा आश्रम स्कूल ये कहाँ की है? तो ये महाराष्ट्र की है और यहीं पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन, मशीन स्थापित की गई है जो भोजन की गुणवत्ता का पता लगाएगा और ये एटापल्ली में है।
नेक्स्ट, सूडान में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार ने किस ऑपरेशन की शुरुआत की है? तो ये ऑपरेशन है ऑपरेशन कावेरी। हाल ही में हाल ही में ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की गई थी और यह जो की गई थी ऑपरेशन गंगा, ये देखना पड़ेगा कौन सा है, एक बार आप देखो कौन सा कहाँ के लिए शुरू किया गया था ऑपरेशन गंगा। और ऑपरेशन दोस्त ये जो किया गया था ये हाल ही में तुर्की से तुर्की को मदद करने के लिए ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत हाल ही में की गई थी। ऑपरेशन गंगा जो किया गया था शुरुआत, ये किया गया था यूक्रेन यूक्रेन से लोगों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट, हाल में किस देश ने किसी जीवन के लिए खतरा वाली परिस्थिति से लोगों को अवगत कराने के लिए फ़ोन पर आपातकालीन अलर्ट सिस्टम का परीक्षण किया है? <clears throat> तो ये ब्रिटेन के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट, 24 अप्रैल किस खिलाड़ी का जन्म दिवस के अवसर पर ऑस्ट्रेलिया के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में उनके नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया है? तो ये सचिन तेंदुलकर का जन्मदिन था 24 अप्रैल, और उन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर एक सचिन तेंदुलकर गेट का अनावरण किया गया सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में। और यूएई के जो शारजा शारजा स्टेडियम है वहाँ पर एक स्टैंड का नाम भी सचिन तेंदुलकर के नाम पे रखा गया है, यह भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट, 25 अप्रैल को बारह बजकर सत्रह मिनट पर सुबह के बारह, दिन के बारह बजकर सत्रह मिनट पर कहाँ जीरो शैडो डे का अनुभव किया गया है? तो ये किया गया था बेंगलुरु में। नेक्स्ट, हाल में पृथ्वी पर दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल देखा गया, इसके बारे में असत्य कथन को पहचानना है। तो इसका चौथा कथन जो असत्य है, बाकी सब कथन सत्य है, देखते क्या क्या है। तो ये जो ब्लू होल देखा गया है यह इसकी गहराई 900 फीट है। यह पृथ्वी पर मुख्य रूप से कोस्टल कास्ट प्लेटफॉर्म पर पाया जाता है, ठीक है, कोस्टल कास्ट प्लेटफॉर्म पर यह पाया जाता है। सबसे पहले जो ब्लू होल की खो गई खोज की गई थी ये 2021 में की गई थी, और वहाँ का जो वातावरण होता है वो जीवन की उत्पत्ति की एक झलक प्रदान करती है। और चौथा पॉइंट इसलिए गलत है क्योंकि इसमें बेलीज बेलीज का यूकाटन पेनिनसुला के बारे में बताया गया है। तो एक्चुअली जो दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल खोजा गया है वो बेलीज में नहीं खोला खोजा गया है, बल्कि यह मैक्सिको में खोजा गया है, ठीक है। तो इसकी खोज मैक्सिको मैक्सिको में की गई है। और सबसे पहले ब्लू ब्लू होल जो 2021 में खोजी गई थी, ये बेलीज बेलीज जो यह एक मध्य अमेरिकी क्षेत्र का देश है, वहाँ पे खोजा गया था बेलीज में। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होता, बेलीज में पहले ब्लू होल की खोज की गई थी और अभी हाल में युकाटन पेनिनसुला जो मैक्सिको में है वहाँ पे इसकी खोज की गई है। नेक्स्ट, 24 अप्रैल विश्व मलेरिया दिवस के अवसर पर मलेरिया उन्मूलन पर प्रशांत एशिया प्रशांत नेताओं के सम्मेलन का आयोजन हाल में कहाँ किया गया? इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। नेक्स्ट, किस बैंक ने डॉलर बॉन्ड के रूप में 500 करोड़ डॉलर जुटाने की घोषणा की है, लक्ष्य निर्धारित किया है? तो ये लक्ष्य निर्धारित किया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट, किसके द्वारा निर्मित naval ballistic intercept missile defence compatibility पर पहला सफल परीक्षण उड़ीसा तट पर किया गया? तो ये उपयुक्त दोनों हो जाएगा, यानी कि डीआरडीओ और भारतीय नौसेना के द्वारा विकसित किया गया। तो याद रखना है naval ballistic missile defence capability और एक इंटरसेप्ट मिसाइल है। नेक्स्ट, उत्तराखंड स्थित किस गांव को भारत का पहला गांव एक्चुअली डीआरडीओ ने घोषित किया है? तो डीआरडीओ के द्वारा उत्तराखंड के माना गांव को देश का पहला गांव घोषित किया गया। और हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने वाइब्रेंट विलेज परियोजना की शुरुआत की गई थी अरुणाचल प्रदेश के किबितू गांव से, और इसे भी देश का पहला गांव घोषित किया गया था। तो एक्चुअली क्या है कि जो बॉर्डर से लगे हुए जो देश है, जो चीन से मुख्य रूप से लगता है, तो उसे अंतिम गांव माना जाता था, लेकिन अब सरकार ने यह घोषणा की है कि उसे देश का पहला गांव माना जाएगा। Next, D P I I T के सचिव के रूप में हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में राजेश कुमार सिंह को डी पी I I T के सचिव के पद पर नियुक्त किया गया है। हाल ही में अरुण सिन्हा को राष्ट्रीय तकनीकी और अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है। हाल ही में कलिकेंद्र नारायण सिंह इन्हें राष्ट्रीय राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया। कलिकेंद्र नारायण सिंह को हाल ही में राष्ट्रीय राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के पद पर नियुक्त किया गया था। और अनंत महेश्वरी इन्हें हाल ही में नैसकॉम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे कम उम्र में 200 विकेट लेने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ये पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी बन गए हैं।
नेक्स्ट, महंगाई राहत शिविर की शुरुआत हाल में किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? तो ये की गई है राजस्थान सरकार के द्वारा। नेक्स्ट, जापान की किस private state startup space startup का चंद्र mission Hakuto R mission one असफल रहा? तो यह जो था वह आई स्पेस के द्वारा किया गया था, ठीक है, आई स्पेस। तो ये ध्यान रखना है कि आई स्पेस एक प्राइवेट स्पेस स्टार्टअप है और ये जापान की है और इसने अपना चंद्र मिशन शुरू किया था हाकुतो आर मिशन वन और वो असफल हो गया था। स्पेस एक्स पता है, यह भी एक प्राइवेट स्पेस संस्था है, यह अमेरिका की है। भारत की स्पेस प्राइवेट स्पेस संस्था है अग्निकुल कॉस्मोस और स्काई रूट। नेक्स्ट, तीसरे इन पर्सन क्वाड समिट की मेजबानी कौन करेगा? तो ये किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया के द्वारा और क्वाड में ये चारों देश होते हैं। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलिया सरकार में हाल में किन्हें ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया है? तो ऑस्ट्रेलिया का सर सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया और इसे हाल ही में रतन टाटा को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, सिपरी के हाल की रिपोर्ट के अनुसार सैन्य खर्चों के मामले में कौन देश शीर्ष पर है? तो इसमें अमेरिका शीर्ष पर है, चीन दूसरे स्थान पर, रूस तीसरे स्थान पर और अपना देश भारत चौथे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट, किन्हें लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार का विशेष पुरस्कार दिया गया है? तो ये हाल ही में दिया गया है विद्या बालन को। और ये ध्यान रखना है कि लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार की शुरुआत पिछले साल हुई थी और सबसे पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो दिया गया था वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया था। और इस बार यानी कि 2023 में जो लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया ये आशा भोसले को दिया गया और विशेष पुरस्कार जो दिया गया है वो विद्या बालन को दिया गया है। Next, state of global climate report किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये जो जारी की गई है ये जारी की गई है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। नेक्स्ट, भारत के साइकिल महासंघ का अध्यक्ष हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये राजनाथ सिंह के बेटे हैं पंकज सिंह, इनके द्वारा ये अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट, उन्नीस सौ उनसठ में कम्युनिटी लीडरशिप के लिए दलाई लामा को दिया गया रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से चौंसठ सालों के बाद व्यक्तिगत रूप से किसने सम्मानित किया? तो ये सम्मान दिया गया उपरोक्त दोनों, सुसन्ना वी अफान और एमिली ए अबरेरा। तो सुसन्ना वी अफान अफान कौन है? तो सुसन्ना वी अफान ये जो है वो रेमन मैग्सेसे जो फाउंडेशन है उसके प्रेसिडेंट है और एमिली ए अरवेरा ये फाउंडेशन के मुख्य ट्रस्टी हैं।
नेक्स्ट, हाल में राजस्थान सरकार ने किस वन्यजीव अभ्यारण्य, किस वन्यजीव संरक्षण अभ्यारण्य की घोषणा की है? इसका उपयुक्त सभी हो जाएगा। और ये जो किया गया है सोरन, सोरन जो है वो बरान में है, हमीरगढ़ भीलवाड़ा में है और किचन जोधपुर में है। तो इन तीन वन्यजीव संरक्षण अभ्यारण्य की घोषणा राजस्थान सरकार ने की है। नेक्स्ट, पुस्तक स्मोक एंड एसेज किन की रचना है? तो ये रचना है अमिताभ घोष की। वी पट्टाभि राम, इनकी हाल की पुस्तक है the great bank robbery. Salman Rushdie, इनकी पुस्तक है विक्ट्री सिटी। और राखी कपूर की हाल की पुस्तक है now you breathe. Next, Bharat Britain के साथ मिलकर हाल में समझौता किया है, क्या करने के लिए समझौता किया है? तो ये उपयुक्त सभी हो जाएगा। भारत और ब्रिटेन मिलकर net zero innovation virtual centre की शुरुआत करने की घोषणा की है। तो ये क्या किया जाएगा? नेट जीरो पर कार्य करेगी। Joint deep sea, joint deep sea voyage, तो ये जो होगा वो डीप सी के में साइंटिफिक स्टडी करने के लिए और स्पेस पार्क, तो ये स्पेस रिलेटेड वर्क के लिए कार्य करेगा। नेक्स्ट, हाल में महिला सम्मान बचत पत्र योजना की शुरुआत किसने की? तो ये किया गया है स्मृति ईरानी के द्वारा। Next, Navratna centre public sector enterprises का दर्जा हाल में किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है रेल विकास निगम लिमिटेड को। और हाल ही में solar energy corporation of India, इन्हें मिनी रत्न कैटेगरी वन का दर्जा दिया गया था। गरुड़ एरोस्पेस, इसे हाल ही में एग्री ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली ये देश की पहली कंपनी बन गई है। नेक्स्ट, नौ यूरोपीय देशों द्वारा उत्तर सागर में ग्रीन पावर प्लांट के लिए आयोजित दूसरे नॉर्थ सी समिट का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया था बेल्जियम में। नेक्स्ट, इफ्को द्वारा निर्मित विश्व का पहला नैनो डीएपी किसने लॉन्च किया? तो ये किया गया है दिल्ली में, इसकी इसे अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, 2022 में ए डी बी वित्त पोषित कार्यक्रम का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश कौन बना है? तो ये बना है पाकिस्तान। और ए डी बी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर जो है वो चीन में है। नेक्स्ट, झारखंड में पहली बार एयर एम्बुलेंस सेवा किसने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया गया है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा।
नेक्स्ट, पुस्तक कलेक्टिव स्पिरिट कंक्रीट एक्शन किनकी रचना है? तो ये जो रचना है यह शशि शेखर वेम्पति की रचना है। ऊपर बताया गया था अमिताभ घोष। इनकी हाल की पुस्तक है स्मोक एंड एशेज। बोरिया मजुमदार इनकी हाल की रचना है Sachin at the rate fifty celebrating maestro. Nandini Das की हाल की एक पुस्तक है कोर्टिंग इंडिया। नेक्स्ट, ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के साथ संबंधों के विवाद के कारण किस संस्था के अध्यक्ष रिचर्ड शार्प ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो ये बीबीसी के पूर्व अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, मुंबई में आयोजित अड़सठवें हुंडई फिल्म फेस्टिवल अवार्ड में किसे सर्वश्रेष्ठ अवार्ड दिया गया? इसमें उपयुक्त सभी हो जाएगा। अभिनेत्री बेस्ट महिला अभिनेत्री के रूप में आलिया भट्ट को सम्मानित किया गया है, अभिनेता राजकुमार राव को और फिल्म गंगूबाई को घोषित किया गया है। नेक्स्ट, किस देश के सैलिसबरी प्लेन में भारत और ब्रिटेन के बीच आयोजित सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर के सातवें संस्करण का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है ब्रिटेन में। तो ध्यान रखना है कि अजय वॉरियर ये भारत और ब्रिटेन के बीच आयोजित किया जाती है, यह एक सैन्य अभ्यास है। इस बार यह ब्रिटेन में आयोजित की गई है और ब्रिटेन के सैलिसबरी प्लेन में इसका आयोजन किया गया है। इसके साथ याद रखना है कि हाल ही में ओरियन, ओरियन नामक एयरफोर्स एक्सरसाइज इसका जो आयोजन किया गया है ये भारत और फ्रांस के बीच की जाती है और इसमें यानी कि ओरियन जो एयरफोर्स एक्सरसाइज है जिसका आयोजन फ्रांस में किया गया था, किया गया है, तो इसमें शिवांगी सिंह ने भाग लिया है। शिवांगी सिंह जो पहली राफेल फाइटर पायलट है। नेक्स्ट, नेपाल स्थित आठ हज़ार इक्यानवे मीटर विश्व की दसवीं सबसे ऊंची चोटी तथा सबसे खतरनाक माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बने हैं अर्जुन वाजपेयी। तो इसमें क्वेश्चन को समझना है कि अन्नपूर्णा, माउंट अन्नपूर्णा ये कहाँ है? तो ये नेपाल में है। इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार इक्यानवे मीटर और ये विश्व की दसवें सबसे ऊंची चोटी है। सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो एवरेस्ट है। सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट है, एवरेस्ट है, लेकिन अभी तक माउंट अन्नपूर्णा पर बहुत कम लोगों के द्वारा फतह किया गया है। क्यों? क्योंकि यह इस पर चढ़ना बहुत ही खतरनाक है, सबसे खतरनाक पर्वत माना जाता है। तो इसमें इसको फतह करने वाले पहले भारतीय बने अर्जुन वाजपेयी। संपन्न रमेश, इनके बारे में याद रखना है। संपन्न रमेश जो है वो हाल ही में पाक स्ट्रीट को पार किया था और ये सबसे तेजी में पार करने वाले भारतीय बन गए पाक स्ट्रेट को। किरण प्रकाश, यह गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा के बीच जो एरिया है उसे तैरकर पार किया था। नेक्स्ट, किस स्पेस एजेंसी ने, सॉरी, किस स्पेस, स्पेस एजेंसी एक मिनट फिर से पढ़ता हूँ। किस स्पेस एजेंसी के वैज्ञानिकों के द्वारा चंद्रमा धूल से ऑक्सीजन निकाला गया है? तो ये नासा के वैज्ञानिकों के द्वारा निकाला गया है। नेक्स्ट, किस राज्य में स्थित कालेसर नेशनल पार्क में 10 साल बाद बाघ को देखा गया है? तो ये देखा गया है हरियाणा में। तो ये ध्यान रखना है, कालेसर नेशनल पार्क ये चर्चा में आ गया है। तो ये किस राज्य में? तो ये हरियाणा में, और यहाँ पे 10 सालों के बाद बाघ को देखा गया है। कर्नाटक में है बांदीपुर टाइगर रिजर्व और वहीं पे बिग कैट अलायंस की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया है। मध्य प्रदेश में कूनो नेशनल पार्क और अफ्रीका से लाए हुए चीतों को यहाँ पर छोड़ा गया था। और गुजरात का बरदा नेशनल पार्क है, गुजरात का बरदा नेशनल पार्क, और इसे एशियाटिक लायंस का सेकेंड होम माना जाता है। नेक्स्ट, CBDC यानी कि सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को स्वीकार करने वाली पहली बीमा कंपनी कौन बन गई है? तो ये बनी है रिलायंस जनरल। नेक्स्ट, विश्व का पहला और रोबोटिक चेक इन असिस्टेंस सारा किसने पेश किया? तो ये पेश किया गया एमिरेट्स एयरलाइंस के द्वारा। नेक्स्ट, मिलेट्स के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए दिल्ली हाट में मिलेट्स एक्सपीरियंस सेंटर का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया गया है कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा। नेक्स्ट, किसकी रिपोर्ट वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2023 migration refugees and society के अनुसार विश्व में प्रवासियों की संख्या एक सौ चौरासी मिलियन हो गई है। तो ये जो रिपोर्ट जारी की जाती है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की जाती है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट। नेक्स्ट, कहाँ स्थित स्वामी विवेकानंद कॉलेज एक मिनट, कहाँ स्थित स्वामी विवेकानंद कल्चरल सेंटर, यहाँ पे कल्चरल हो जाएगा, ठीक है। कहाँ स्थित स्वामी विवेकानंद कल्चरल सेंटर में भारतीय सिनेमा पर कार्यशाला का आयोजन किया गया है? तो ये कोलंबो में किया गया है। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट का स्टार्टअप ओपन एआई द्वारा विकसित चैट जीपीटी का प्रतिद्वंदी artificial intelligence chatbot Giga Chat किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया हाल ही में रूस के द्वारा। तो ये सब चैटबॉट है जो हमारी बात को समझता है और हमारी बात का जब हम क्वेश्चन पूछते हैं वो उसका जवाब देता है। चैटबॉट चैट जीपीटी जो है तो इसका एक नया वर्जन आया है, उसमें यह क्षमता है कि आपके क्वेश्चन, आप जो क्वेश्चन पूछते हैं उसके अगेंस्ट में वो क्वेश्चन भी पूछ सकता है। तो इसी प्रकार का गीगा चैट ये जो है वो रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है। हाल ही में यूएई के द्वारा भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैट बोट विकसित किया गया है और उसका नाम है Falcon L L M, Falcon L L M ये जो लॉन्च किया गया है वो यूएई के द्वारा लॉन्च किया गया था। और बाइडोज अर्नी, बाइडोज अर्नी और अलीबाबा का टोंगी क्वेनवे ये जो है ये भी चैटबॉट है और ये चीन के द्वारा लॉन्च किया गया है। और ये जो है ओपन एआई के द्वारा जो विकसित है चैट जीपीटी ये तो अमेरिका का है। इसके साथ यह सेट समाप्त होता है। उम्मीद है यह सेट आपके लिए उपयोगी होगा। कोशिश करें दो तीन बार करके इस सेट को देखें ताकि अधिक से अधिक जानकारी आपको मिल सके। Thank you.